ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कौन बनेगा एमपी आज का मौजू है। बेलगाम से मुस्तकिल चार बार जीतने वाले जनाब सुरेश अंगडी की मौत देहली में कोरोना से हुई। आखिरी रसूमात भी देहली लिंगायत कब्रिस्तान में अंजाम दिए गए। बेलगाम शहर में उनके चाहने वालों को आखिरी बार दीदार भी नसीब नहीं हुआ। बेलगाम शहर और अतराफ में रेल मंत्री सुरेश अंगडी को खिराज तहसीन पेश की गई। अब जब मरकजी रियासती रेल वजीर सुरेश अंगडी की अचानक एग्जिट हुई तो अब इनकी जगह पर कौन का सवाल भी खड़ा हुआ है। सियासी गलियारों में यह मौजू ज़ेर बहस है। सुरेश अंगडी के बाद कौन? शायद इस सवाल का जवाब मुश्किल तो है पर ढूंढना भी जरूरी है और यह काम सियासी पार्टियां कर रही हैं। आखिर सुरेश अंगडी का सियासी वारिस कौन? मुस्तकिल चार बार जीत हासिल करने वाले अंगडी ने इसे भाजपा का मजबूत किला बना दिया था। बेलगाम क्षेत्र में भाजपा की जानिब से मुस्तकिल चार बार जीतना भी कोई मामूली बात नहीं थी और जाहिर है इसी कामयाबी के मद्देनजर इन्हें रियासती वजारत भी हासिल हुई। अब इनकी मौत के बाद यह बात गश्त कर रही है कि अब कौन और इनके बराबर का वो शख्स कौन होगा। सियासी पार्टियों ने अब उम्मीदवार की तलाश जारी की है। रियासती रेल वजीर जनाब सुरेश अंगडी की मौत के बाद कई कामों की रफ्तार धीमी हो सकती है। कई रेल ब्रिज और ख़ासकर बेलगाम रेलवे स्टेशन के कामों में कुछ तेजी नजर आई थी। जब से रेल वजीर बने थे तकरीबन 50 तरक्याती कामों की शुरुआत की थी और इसी से बेलगाम कित्तूर धारवाड़ भी रेल को मंजूरी दी गई थी। देखा जाए तो तीन बार मुस्तकिल कामयाबी हासिल होने के बाद भी कुछ काम नहीं किया, ऐसा इल्ज़ाम भी भाजपा की जानिब से बार बार उठाया जाता रहा और इन्हें चौथी बार उम्मीदवारी ना देने पर मुखालिफ गिरोह भी तैयार हुआ था। लिहाजा तीन बार जीतने की बिना पर इन्हें चौथी बार भी उम्मीदवारी हासिल हुई और तारीख की जीत सुरेश अंगडी ने दर्ज की थी। इसी कामयाबी ने इन्हें मरकजी वजारत हासिल हुई। पर अब इनके अचानक चले जाने से भाजपा के साथ कांग्रेस में भी हलचल जारी हुई है। कांग्रेस की जानिब से लक्ष्मी हेब्बालकर ने पिछली मर्तबा अच्छा खासा मुकाबला किया था और भी दिगर लीडरों के नाम जेर बहस है। भाजपा की जानिब से अभय पाटिल, संजय पाटिल, शंकर गौड़ा पाटिल, एडवोकेट जिरली और भी कई नामों की चर्चा है। लिहाजा इतना जरूर है कि कुछ लोगों की नींदें जरूर उड़ी है। कईयों को ऐसा लग रहा है कि अब एमपी वही बन सकते हैं। दूसरी तरफ सुरेश अंगडी की अपनी एक छवि थी जिसे लोगों ने चार बार वोट कर जिताया था। क्या इनके बराबर का कोई भाजपा में कायद है, उम्मीदवार है? यह मौका कांग्रेस हथिया लेगी। वैसे भी साहूकारों की पुरानी आदत है कि किसी मौके को वो नहीं छोड़ते। एक और सच्चाई यह भी है, भाजपा को लेकर अवाम में नाराजगी है, मोदी का जादू ढलता जा रहा है, किसानों की बिल को लेकर मुल्क भर में एहतजाज जारी है और रियासती तौर पर सतीश जारकीहोली और डी के शिवकुमार नई पॉलिसियों के साथ नौजवानों में पार्टी के कामों को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। बेरोजगारी, महंगाई, बंद कारोबार, लॉकडाउन से आवाम उग चुकी है। जाहिर है इसका फायदा कांग्रेस को हो सकता है। देखना यह है कि अवाम का फैसला क्या होता है। पर सुरेश अंगडी के बाद सियासी वारिस कौन का जवाब आसान तो नहीं है, जिसका इंतजार सभी को रहेगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।